गुड मॉर्निंग क्लास फोर्थ आज है बच्चों आपका हिंदी फर्स्ट का पेपर और आज आपका सेकंड डे है एग्ज़ाम का, ओके? और उसमें है आज आपका हिंदी रिमझिम, ओके? तो ध्यान से इसको देखिएगा। सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, अपना नेम, क्लास, जैसे यहाँ पे क्लास पड़ी है, class fourth, second unit test and subject, okay? सबसे पहले आपको ये काम करना है, ठीक है ना? अपना नेम ज़रूर लिखिएगा, सब्जेक्ट और क्लास। तो आइए स्टार्ट करते हैं पेपर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। टू टू मार्क्स के ये आपके क्वेश्चन है, तो ध्यान से इनको सुनिएगा। तो सबसे इसमें पहला है, देखो क, बिल्ली क्या खा गई? ख है, खराटे लेकर कौन सो रहे थे? क पे देखिए, चुन्नू ने दाल को पहले खट्टा फिर मीठा क्यों कहा? एक एक लाइन के प्रश्न उत्तर हैं इसके। पड़कू का नाम पड़कू क्यों पड़ा होगा? और लास्ट इसमें देखिए, कोल्हू का बैल किसे कहते हैं? जो कोल्हू का बैल होता है, किसको कोल्हू का बैल कहते हैं? क्यों ऐसा नाम पड़ा कोल्हू का बैल? क्वेश्चन नंबर टू, बताओ ये लोग क्या करते हैं? सुनार, जैसे पड़कू क्या गढ़ता था? बातें गढ़ता था, है ना? तो ये लोग क्या गढ़ते हैं, क्या बनाते हैं? सुनार, लोहार, ठटेरा वाला, कवि, कुम्हार और लेखक, ठीक है। अब आगे देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री, सुनीता को सब लोग गौर से क्यों देख रहे थे? थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है ये, आंसर थोड़ा बड़ा आएगा इसका कि जो सुनीता थी उसको सब लोग गौर से क्यों देख रहे थे। और क्वेश्चन नंबर फोर, सुनीता को दुकानदार का व्यवहार क्यों बुरा लगा? ठीक है ना, सुनीता जो थी वो दुकान पे जाती है, लेकिन सुनीता को दुकानदार का व्यवहार अच्छा नहीं लगा, तो क्यों नहीं लगा? तो आप लिखेंगे। और फिर इसमें देखिए नीचे लिखिए वाक्यों को अपने शब्दों में लिखिए, अपने शब्दों में इनको लिखना है। क है, मगर बूंद भर तेल सांझ तक भी क्या तुम पाओगे? ख, सिखा बैल को क्या रखा इसने, निश्चय कोई ढब है। ग, जहाँ न कोई बात वहाँ भी नई बात करते थे। ठीक है ना, इनको क्या करना आपने अपने शब्दों में लिखना है, ठीक है ना, अपनी भाषा में आप जैसे इसको समझते हो इस तरीके से आपको लिखना है।
ठीक है, पहले ये क्या है? क्वेश्चन आंसर हैं और फिर ये इनके क्या लिखने हैं? सुनार इनके क्या करते हैं वो चीज़ें आपको बतानी है। फिर ये क्वेश्चन आंसर आपको करने हैं। पहले इस पेपर को ध्यान से सुन लीजिएगा, उसके बाद ही क्या करिए, इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व सॉल्व करिएगा। ऑल द बेस्ट बच्चों।